आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि दाहिनी आंख का निचला हिस्सा फड़कना शुभ होता है या अशुभ होता है। दाहिनी आंख और बाईं आंख फड़कने का अलग अलग मतलब होता है। यदि दाहिनी आंख का निचला हिस्सा फड़कता है तो यह अशुभ संकेत माना जाता है, जबकि यदि दाहिनी आंख का ऊपरी हिस्सा फड़कता है तो इसे शुभ माना जाता है। अगर आप एक स्त्री है और आपकी दाहिनी आंख का निचला हिस्सा फड़क रहा है तो यह आपके लिए अशुभ संकेत है। पुरुष की यदि दाहिनी आंख फड़कने पर शुभ माना जाता है, तो महिला की दाहिनी आंख फड़कने पर अशुभ माना जाता है। यदि पूरी दाहिनी आंख फड़कती है तब इसे शुभ माना जाता है। अब आपको ये देखना है कि आपकी कौन सी आंख फड़क रही है। यदि आपकी पूरी आंख फड़क रही है तो यह शुभ माना जाता है और यदि